Hello everyone, my name is Narendra Kumar and I welcome you all at the Chandigarh Career Group. So guys, we are covering the current affair of 10th of May 2021. और ये जो current affair होंगे आपके examination like C D S, C A P F, N D A, S S C और स्टेट पब्लिक सर्विस कमीशन जैसे जो आपके एग्जामिनेशन होते हैं इनके लिए काफ़ी इंपॉर्टेंट होंगे। तो आज के हमारे पास जो मोटिवेशनल कोट है वो ये है, education is the passport to the future, for tomorrow belongs to those who prepare for it today. कहीं ना कहीं जो है यदि आप एक बेटर फ्यूचर चाहते हैं तो उसका पासपोर्ट जो आपको देखने को मिलेगा वो एजुकेशन ही देखने को मिलेगी, राइट। और यदि हम एजुकेशन के बारे में बात करते हैं, फॉर एन एग्जांपल यदि हम बात करते हैं तो एजुकेशन क्या करती है? एजुकेशन आपको हेल्प करती है एक रिस्पेक्टेबल जॉब अर्न करने में, ठीक है। रिस्पेक्टेबल जॉब से यहाँ मतलब ये नहीं है कि how much you are earning, यहाँ पे ये मतलब है वेयर आर यू अर्निंग, आप अर्न कहाँ पे कर रहे हो, right. For an example there are so many profession जहाँ पे पैसा बहुत है but there is a no respect. But यदि आपने आपकी एजुकेशन क्वालिफिकेशन अच्छी है, आई एम नॉट सेइंग कि यहाँ पे आपकी डिग्रीज अच्छी है, आपके पास नॉलेज कितनी है उसके हिसाब से आपको क्या मिल जाएगा, एक रिस्पेक्टेबल प्लेस पे कहीं ना कहीं जो है आपको एक जो है जॉब मिल जाएगी, राइट। तो बेसिकली क्या है, education is the passport to the future, for tomorrow belongs to those who prepare for it today. जो आज के दिन मेहनत करते हैं कल कहीं ना कहीं उन्हीं का होता है। तो आपको जो है यही जो है इस कोटेशन के साथ हम इस वीडियो को स्टार्ट करते हैं और आई होप सो कि आप जो नेक्स्ट के 20 टू 25 मिनट होंगे यहाँ पे आप बिल्कुल फोकस से सारी की सारी चीज़ें सुनेंगे और जो है कहीं ना कहीं क्या करोगे, लर्न करने की कोशिश करेंगे, राइट। और ये होगा कैसे, उसके लिए यू हैव टू पार्टिसिपेट। जितना आप क्या करोगे, पार्टिसिपेट करोगे, उतना कहीं ना कहीं आपको सीखने को मिलेगा। आस्क फ्रॉम दोज जो कि ये चीज़ कर रहे हैं। I got so many complaints कि sir we are not able to remember the things, but without the participation how can you expect that you are going to remember the things? You have to participate, you have to speak, you have to write, then you will be able to remember the things for long time, right? इसके साथ जो है हम स्टार्ट करते हैं आज की वीडियो को। तो यदि हम यहाँ पे बात करते हैं तो गाइस आपके लिए ये guys they are the source of inspiration, source of inspiration. First of all look at this guy Hemant Chandel. जैसा इसको बोला गया था कि आपको कैसे आंसर लिखना है, इसने सेम एक लाइन में सारा का सारा उतार के कमेंट बॉक्स में जो है क्या कर दिया, टाइप कर दिया। So he is setting up the example कि आपके सामने एक एग्जाम्पल सेट कर रहा है कि आपको पार्टिसिपेशन करना है तो आपका पार्टिसिपेशन इस लेवल का होना चाहिए जो इस लड़के का है, जहां पे इसने सारी की सारी चीजों को नोट डाउन कर दिया है।
राइट। तो अब आप आइडिया लगा सकते हो कि इसको याद इतना सब कुछ कैसे रहा होगा, कहीं ना कहीं इसने फोकस के साथ सब कुछ सुना होगा। और दूसरे पे आते हैं हिमांशु मिश्रा, इनका जो पार्टिसिपेशन था it was also up to the mark. ये मतलब ये इनकी तरह जो है आंसर नहीं करते एक ही कमेंट में, लेकिन ये क्या करते हैं अलग अलग जो है कमेंट टाइप करके करते हैं। और इस तरीके से आप सबको क्या करना है, पार्टिसिपेट करना है। और I I appreciate their efforts, जितने इन लोगों ने, इन बच्चों ने एफर्ट लगाए हैं, कहीं ना कहीं आप सबको लगाने हैं, तभी आप चीज़ें याद कर पाओगे। Well done guys. और इसी के बाद हम क्या करेंगे, अब हम आगे बढ़ने की कोशिश करेंगे, जहां पर हमारे पास क्या देखने को मिलेगा, हमें फर्स्ट सेगमेंट देखने को मिलेगा। और यदि मैं फर्स्ट सेगमेंट की बात कर रहा हूं तो यहाँ पे मुझे क्या देखने को मिलेगा, इंपॉर्टेंट डेज एंड इवेंट्स। लेकिन इससे पहले जो है कल हमने तीन डे को देखा था, पहले आपको ये बताना है वर्ल्ड रेड क्रॉस डे, ठीक है, वर्ल्ड रेड क्रॉस डे की जो थीम थी ये क्या थी। ये आपको पता है कि सर एट्थ ऑफ मई को जो है हम क्या करते हैं, से ऑब्जर्व करते हैं, लेकिन इसकी थीम क्या थी आपको ये बताना है, राइट। इसके बाद आपको ये बताना है ये डे जो है ऑब्जर्व किसके द्वारा किया जाता है, ये जो डे है किसके द्वारा ऑब्जर्व किया जाता है। और यदि मैं बात करता हूं अगला जो डे है, अगला आपको कौन सा देखने को मिलेगा, अगला डे आपको देखने को मिलेगा वर्ल्ड माइग्रेटरी बर्ड डे। और यदि मैं वर्ल्ड माइग्रेटरी बर्ड डे की बात करता हूं तो ये आपको बताना है इसकी थीम क्या थी, इसकी जो थीम क्या थी। उसके बाद जो है आपको ये बताना है कि जो थर्ड डे था ये कौन सा था, वर्ल्ड थैलेसीमिया डे। और यदि मैं द वर्ल्ड थैलेसीमिया डे के बारे में बात करता हूं तो इसकी आपको थीम बतानी है। यदि आप थीम नहीं बता पाओगे तो कोई बात नहीं, लेकिन आपको कम से कम ये तो बताना है कि ये बेसिकली डिसीज किससे रिलेटेड है। ये कहीं ना कहीं आपसे एक्सपेक्टेड क्वेश्चंस हैं, और यदि आप ये अभी भी आंसर नहीं कर पा रहे हो माय डियर फ्रेंड, तो it is a matter of concern whether you are studying in a right way और नॉट। अब बढ़ते हैं हम अपने आज के डे के ऊपर, जो आज है टेंथ ऑफ मई। और टेंथ ऑफ मई की यदि मैं बात करता हूं तो आपको क्या देखने को मिलेगा, टेंथ ऑफ मई को आपको देखने को मिलेगा international day of Argania, international day of Argania. अब आपके माइंड में ये क्वेश्चन आएगा सर ये अर्गेनिया क्या होता है, तो बेसिकली ये क्या होता है, अर्गेनिया जो है वर्ड निकला है आर्गन से, और आर्गन बेसिकली क्या है, एक आपको ट्री देखने को मिलेगा। और यदि मैं इसकी साइंटिफिक नाम की बात करता हूं, आर्गन के साइंटिफिक नाम की बात करता हूं, तो इसका साइंटिफिक नेम है Argania spinosa, right, Argania spinosa. तो अब ये जो है एग्जाम में क्या ये पूछा जाएगा इंटरनेशनल डे ऑफ अर्गेनिया कब ऑब्जर्व किया जाता है? नहीं, आपसे जो है एग्जाम में यहां से क्वेश्चन पूछ लिया जा सकता है कि जो आर्गन ट्री है इसका जो है साइंटिफिक नेम क्या है, तो क्या होगा, अर्गेनिया स्पाइनोसा, राइट। ये पॉइंट आपको याद रखना है। टेंथ ऑफ मई को हम international day of argania observe करते हैं। यदि याद रख पाओगे अच्छी बात है, नहीं भी रख पाओगे not an issue, लेकिन आपको ये पता होना चाहिए जो आर्गन ट्री है इसका साइंटिफिक नेम क्या है। इसका साइंटिफिक नेम है आर्गेनिया स्पाइनोसा। और ये हमें देखने को कहाँ पे मिलेगी? ये हमें मोरक्को में देखने को मिलेगी। ये हमें कहाँ पे देखने को मिलेगी? मोरक्को में देखने को मिलेगी। और और जो अर्गेनियन आपका ट्री है इसी के बेस पे मोरक्को में आपको क्या देखने को मिलेगा? आपको जो है अर्गेरियर जो आपको बायोस्फीयर रिजर्व भी देखने को मिल जाएगा। तो देख लो कितना इंपॉर्टेंट ट्री है ये। इसके नाम पे जो है क्या रखा गया है? बायोस्फीयर का नाम रखा गया है। तो आपको ये पॉइंट याद रखना है। अब एग्जाम में क्या पूछ लिया जा सकता है, जो आपका आर्गेरिया जो आपका बायोस्फीयर रिजर्व है ये आपको जो है कौन सी कंट्री में देखने को मिलेगा या फिर कहां पे देखने को मिलेगा? तो आपका आंसर क्या होना चाहिए सर? मोरक्को में देखने को मिलेगा। और आर्गन जो ट्री है इसका साइंटिफिक नेम क्या है? इसका नाम है आर्गेनिया स्पाइनोसा। और यदि मैं मोरक्को की बात करता हूं, मोरक्को आपको कहां पे देखने को मिलेगा सर? यहां पे आपको मोरक्को देखने को मिलेगा। यहां पे आपको क्या देखने को मिलेगा? यहां पे आपको वेस्टर्न सहारा देखने को मिलेगा। यहां पे आपको अल्जीरिया देखने को मिलेगा। यहां तक कोई इशू की बात नहीं होनी चाहिए। यहां पे कौन सा देखने को मिलेगा? यहां पे आपको मेड्रियाटिक सी देखने को मिल जाएगा। यहां पे आपको कौन सा सी देखने को मिल जाएगा? यहां पे आपको नॉर्थ अटलांटिक सी देखने को मिल जाएगा। और यहां पे आपको कौन सी स्टेट देखने को मिलेगी? स्टेट ऑफ जिब्राल्टर देखने को मिल जाएगी। स्टेट ऑफ जिब्राल्टर आपको देखने को मिल जाएगी। ये सारे के सारे पॉइंट आपको एकदम अच्छे से याद होने चाहिए, तभी कहीं ना कहीं बात बनेगी। तो सर हमने यहां से सीखा क्या क्या? हमने यहां से ये सीखा इंटरनेशनल डे ऑफ अर्गेनिया को हम कब ऑब्जर्व करते हैं? We use to observe this thing on the tenth of May. हम 10 मई को कहीं ना कहीं इंटरनेशनल डे ऑफ अर्गेनिया को जो क्या करते हैं, ऑब्जर्व करते हैं। जो अर्गेनिया है बेसिकली ये जो डे सेलिब्रेट किया जाता है, ऑब्जर्व किया जाता है ऑन the किसके ऊपर? On the based upon the argan tree. और यदि मैं आर्गन ट्री के बारे में बात कर रहा हूं तो आर्गन ट्री बेसिकली कहां से जो है वर्ड ड्राइव हुआ है? जो आर्गन ट्री का जो साइंटिफिक नेम है ये क्या है? आर्गेनिया स्पाइनोसा। और ये जो आर्गन ट्री है आपको कहां पे देखने को मिलेगा? मोरक्को में देखने को मिलेगा। और मोरक्को में यहां तक कि ये हो गया है कि इन्होंने जो है बायोस्फीयर रिजर्व तक का नाम जो है एक ट्री के ऊपर रख दिया है, जिसका नाम क्या है? आर्गेरियर, जो आपको बायोस्फीयर रिजर्व देखने को मिलेगा, राइट। यदि मैं मोरक्को की बात बा, के बारे में बात करता हूं तो ये किस किस के जो साथ है जो है बाउंड्री टच करता है? ये आपके वेस्टर्न सहारा और अल्जीरिया के साथ बाउंड्री टच करता है। इसके नॉर्थ में आपको जो है यूरोप देखने को मिलेगा। यूरोप में बहुत स्पेसिफिक मैं हो जाता हूं तो आपको क्या देखने को मिलेगा? स्पेन देखने को मिलेगा। Between the Spain and the Morocco आपको क्या देखने को मिलेगा? स्टेट ऑफ जिब्राल्टर देखने को मिलेगा, राइट। और यदि मैं स्टेट ऑफ जिब्राल्टर की बात करता हूं तो ये कनेक्ट करता है मेडिटेरेनियन सी को किसके साथ में? नॉर्थ अटलांटिक सी के साथ में। तो ये पॉइंट कहीं ना कहीं आपको सारे के सारे याद रखने हैं। और देखो एक आर्टिकल्स में से कितने ज्यादा क्वेश्चंस निकल सकते हैं यदि आप में वो नजर है क्वेश्चंस निकालने वाली, राइट। तो I hope ये सारी की सारी चीजें आपको याद हुई होंगी। तो it is a revision time. पहले आपको ये बताना है कि जो मई टेन है ये कौन सा डे ऑब्जर्व किया जाता है, कौन से जो है प्लांट के ऊपर जो है इस डे का नाम रखा गया है, इस प्लांट का जो है साइंटिफिक नेम क्या है, साइंटिफिक नेम क्या है, और इस प्लांट के ऊपर जो है बायोस्फीयर जो रिजर्व है, बायोस्फीयर जो आपको रिजर्व देखने को मिलेगा, राइट, ये बायोस्फीयर रिजर्व आपको कहां पे देखने को मिलेगा, उस कंट्री का आपको नाम बताना है, राइट। और उसके बाद इस कंट्री को आपको ये बताना है इसके साथ बाउंड्रीज कौन कौन सी टच करती हैं, ठीक है। और इस कंट्री के साथ जो है ये बेसिकली जो है, यदि मैं बात करता हूं तो ये कंट्री के जो है इसके आसपास आपको कौन सी स्टेट देखने को मिलेगी, और ये स्टेट जो है किस किस को कनेक्ट करती है, किस किस को कनेक्ट करती है। तो यदि मैं आंसर देना स्टार्ट करूं तो ये बेसिकली आपको क्या देखने को मिलेगा, इंटरनेशनल टेंथ ऑफ मई को क्या देखने को मिलेगा, इंटरनेशनल आर्गेनियन आपको डे देखने को मिलेगा। क्या देखने को मिलेगा, इंटरनेशनल आर्गेनियन डे आपको देखने को मिलेगा। और यदि मैं प्लांट के बारे में बात करता हूं, if I will talk about the plant, तो ये प्लांट जो है आर्गन ट्री से आया है, ये आर्गन ट्री के बेस के ऊपर इसका नाम रखा गया है। और यदि मैं साइंटिफिक जो है नेम की बात करता हूं तो इसका नाम क्या होगा, इसका नाम होगा आर्गेनियन स्पाइनोसा। और बायोस्फीयर रिजर्व कौन सा देखने को मिलेगा, आर्गेरियन बायोस्फीयर रिजर्व आपको देखने को मिलेगा। कंट्री कौन सी होगी सर, कंट्री, कंट्री होगी मोरक्को। और यदि सर हम मोरक्को की बात करते हैं तो मोरक्को के साउथ में हमें वेस्टर्न सहारा देखने को मिलता है और ईस्ट में जो है हमें क्या देखने को मिलता है, अल्जीरिया देखने को मिलता है। सर नॉर्थ में हमें जो है स्पेन देखने को मिलता है और स्पेन जो है और मोरक्को के बीच में मुझे क्या देखने को मिलेगा सर, स्टेट ऑफ जिब्राल्टर देखने को मिलता है। और यदि मैं स्टेट ऑफ जिब्राल्टर के बारे में बात करता हूं तो ये बेसिकली सर कनेक्ट करता है किसको, ये दो सी को कनेक्ट करता है। एक हो गया आपका मेडिटेरेनियन सी और दूसरा सर कौन सा हो गया, दूसरा हो गया sir North Atlantic Sea, North Atlantic Sea ocean, I am sorry ocean आपको देखने को मिलेगा। यदि मैं बात करता हूं what is the basic difference between the strait and isthmus, एक होता है आपका स्ट्रेट और एक होता है इस्थमस। यदि स्ट्रेट बेसिकली क्या करता है, स्ट्रेट कनेक्ट करता है दो वाटर बॉडीज को, दो वाटर बॉडीज को क्या करता है, कनेक्ट करता है। लेकिन इस्थमस क्या करता है, इस्थमस जो है सेपरेट, सॉरी जो इस्थमस हो, इस्थमस होता है ये बेसिकली क्या करता है, ये कनेक्ट करता है आपके दो लैंडमास को, राइट। तो ये पॉइंट आपको क्या करने हैं, सारे के सारे पॉइंट आपके एग्जाम के लिए इंपॉर्टेंट है और बहुत ही रेलिवेंट हमने कहीं ना कहीं मुद्दों को टच करने की कोशिश की है। जो फालतू की न्यूज़ होती है current affairs के नाम पे उसको, उसको पढ़ने का कोई फायदा नहीं है। जहां से इंफॉर्मेशन हम जितनी एक्सट्रैक्ट कर सकते थे हमने कर ली और एग्जाम के लिए इतना ही रेलिवेंट है। अब बढ़ने की कोशिश करते हैं हम अपने अगली कैटेगरी की तरफ, जहां पे आपको क्या देखने को मिलेगा, awards, honours and persons in news देखने को मिलेंगे। यदि मैं अवार्ड्स के बारे में बात करता हूं तो आपको ग्लोबल विजन अवार्ड के बारे में बहुत अच्छे से पता होगा, राइट। तो पहले आपको यह बताना है कि ये जो ग्लोबल विजन अवार्ड है, ठीक है, ये रिसेंटली इंडिया की कौन सी पर्सनैलिटी को मिले हैं उसका आपको नाम बताना है, राइट। और ये जो ऑब्जर्व है, ये जो अवार्ड है किसके द्वारा दिए जाते हैं, इनको देता कौन है, ठीक है, इनको देता कौन है, ये पॉइंट आपको बताना है बस, more than enough for your examination. उसके बाद यदि हम बात करते हैं New York City International Film Festival की, right, New York City International Film Festival की यदि मैं बात करता हूं तो यहां पे बेस्ट एक्टर का अवार्ड किसको मिला है? बेस्ट एक्टर का अवार्ड मिला है अनुपम खेर को। किसको मिला है? अनुपम खेर को मिला है। क्यों? क्योंकि इनकी एक शॉर्ट फिल्म थी जिसका नाम क्या था? Happy birthday. इसके लिए इनको क्या मिला है? अनुपम खेर को जो है New York City International Film Festival में बेस्ट एक्टर का क्या मिला है? अवार्ड मिला है। यदि हम बात करते हैं बेस्ट शॉर्ट फिल्म के डायरेक्टर की, तो डायरेक्टर कौन है? ये है आहना कुमारा। जो आहना कुमारा है इन्होंने इसको डायरेक्ट किया है और इनको जो है क्या मिला है? इनको जो है बेस्ट डायरेक्टर का अवार्ड मिला है, ठीक है, कोई दिक्कत की बात तो नहीं है, ठीक है। I hope यहां तक आपको अच्छे से समझ में आया होगा। तो यदि मैं बात करता हूं ग्लोबल विजन अवार्ड के बारे में, तो ग्लोबल विजन जो अवार्ड है ये बेसिकली क्या है? ये जो है ग्लोबल विजन अवार्ड की यदि मैं बात करता हूं तो ये किसको मिला है? गीता मित्तल को मिला है। ये किसको मिला है? ये मिला है गीता मित्तल को। और किसने दिया है? ये दिया है International Committee of the Women of जजेस, राइट, इन्होंने दिया है। और ये जो ग्लोबल विजन अवार्ड है कौन सी कैटेगरी के लिए दिया जाता है? ये दिया जाता है वुमेन जजेस को। और जो यदि मैं गीता मित्तल के बारे में बात करता हूं तो ये क्या रह चुकी हैं? ये फॉर्मर चीफ जस्टिस रह चुकी हैं। कहाँ की? ये रह चुकी है जम्मू एंड कश्मीर की, राइट। और यहाँ पे यदि आपसे पूछा जाएगा, ये मे भी इतना इंपॉर्टेंट नहीं है, क्यों ये ज़्यादा इंपॉर्टेंट है, आपको ये पता होना चाहिए कि जो है New York City International Film Festival में बेस्ट एक्टर कौन थे? बेस्ट एक्टर आपको देखने को मिलेंगे अनुपम खेर। अनुपम खेर आपको देखने को मिलेंगे। ये पॉइंट सारे के सारे एग्जाम के लिए इंपॉर्टेंट है और यही आपको क्या करने हैं, याद भी रखने हैं, ठीक है। बढ़े आगे, इससे पहले आपको ये बताना है New York City film festival की यदि मैं बात करता हूं तो इसमें जो है आपको क्या देखने को मिलेगा? बेस्ट एक्टर किसको मिला है? बेस्ट एक्टर मिला है अनुपम खेर को। और अनुपम खेर की यदि मैं बात करता हूं तो इनकी बेसिकली कौन सी मूवी आई थी? शॉर्ट फिल्म थी कि हैप्पी बर्थडे, इसके लिए मिला है। ये पॉइंट आपको क्या करने हैं, कहीं ना कहीं सर याद रखने हैं, याद तो रखने ही पड़ेंगे तभी बात बनेगी, राइट। बढ़ते हैं हम इंटरनेशनल इवेंट्स की तरफ, जहाँ पे हमें कोई हमारे पास जो है एक न्यूज़ है, ये इंटरनेशनल नहीं ये नेशनल इवेंट्स में आएगी, लेकिन आपको बस पता होना चाहिए जो मैं यहाँ से पूछूँ। रिसेंटली नीति आयोग ने क्या किया है, नीति आयोग ने जो है एक रिपोर्ट रिलीज की, किसके ऊपर? कनेक्टेड कॉमर्स के ऊपर। कनेक्टेड कॉमर्स के ऊपर बेसिकली जो है इसमें क्या किया जाएगा, इसमें जो है भारत को as a digitally inclusive Bharat बनाने के लिए जो है इसमें जो है कनेक्टेड कॉमर्स में जो है सारा का सारा रोड मैप दिया हुआ है कि कैसे जो है हम जो है इंडिया को डिजिटल कर सकते हैं, पूरे के पूरे भारत को डिजिटल कर सकते हैं। इसके लिए सारा का सारा रोड मैप जो है किसके किस में दिया गया है? कनेक्टेड कॉमर्स के ऊपर दिया गया है। तो आपसे पूछा जा सकता है कि recently connected commerce, it was recently in the news, ये किससे रिलेटेड है? तो यहाँ पे basically it is the road map, ये क्या है? रोड मैप है for the digitally inclusive Bharat. अब सर डिजिटली इंक्लूसिव भारत, भारत मतलब कि क्या? डिजिटल से आ गया मतलब कि क्या, जहां पे आपके ऑनलाइन ट्रांजैक्शन ये सब कुछ होता है, ये डिजिटल आ गया। इंक्लूसिव मतलब कि क्या? इंक्लूड करना। भारत मतलब कि क्या? इंडिया। तो ईच एंड एवरी सिटीजन और each and every section of the India, ठीक है, इनको हमें क्या करना है? हमें जो है डिजिटली इंक्लूड करना है, राइट। इनको जो है हर, हर एक को जो है डिजिटल फैसिलिटीज प्रोवाइड करवानी है, राइट। I hope यहां तक आपको समझ में आया होगा। यदि हम बात करते हैं तो बेसिकली जो है नीति आयोग ने ये जो कनेक्टेड कॉमर्स है इसके लिए किसके साथ जो है डील साइन की है? मास्टर कार्ड्स के साथ की हुई है, राइट। अब एग्जाम के लिए जो है आपसे कुछ जो है क्वेश्चंस बनेंगे, इनका आपको पता होना चाहिए। आपसे एग्जाम के लिए कुछ इंपॉर्टेंट क्वेश्चन बनेंगे, वो आपको पता होना चाहिए। यदि मैं बात करता हूं नीति आयोग की, यदि मैं नीति आयोग की बात करता हूं तो नीति आयोग जो है इसको फॉर्म कब किया गया है? इसको जो है, इसको जो है फॉर्म किया गया है फर्स्ट जैन 2015 को, राइट। तो यदि मैं नीति आयोग की बात करता हूं तो नीति आयोग को फॉर्म कब किया गया? फर्स्ट जैन 2015 को। यदि मैं बात करता हूं नीति आयोग की फुल फॉर्म की, तो ये बेसिकली क्या देखने को मिलेगा? National institute for transforming India, national institute for transforming India. ये बेसिकली नीति आयोग की क्या है? फुल फॉर्म है। और नीति आयोग को फॉर्म कब किया गया? इसको 2015 में फॉर्म किया जाता है। और नीति आयोग का हेडक्वार्टर आपको न्यू दिल्ली में देखने को मिलेगा, not important. NITI Aayog के चेयरपर्सन कौन होंगे? खुद प्राइम मिनिस्टर होते हैं। खुद कौन होते हैं? प्राइम मिनिस्टर होते हैं, आपको पता होना चाहिए। यदि मैं नीति आयोग के सीईओ, चीफ एग्जीक्यूटिव ऑफिसर की बात करता हूं तो ये कौन है? अमिताभ कांत, अमिताभ कांत आपको देखने को मिलेंगे। और यदि मैं इसके वाइस चेयरपर्सन की बात करता हूं, वाइस चेयरपर्सन की बात करता हूं तो ये कौन होंगे? ये हैं राजीव कुमार। ये कौन है? राजीव कुमार। ये सारे के सारे पॉइंट आपको क्या करने हैं? याद रखने हैं। और यदि मैं मास्टर कार्ड की बात करता हूं तो ये बेसिकली जो है इसका हेडक्वार्टर आपको कहां पे देखने को मिलेगा? न्यूयॉर्क में देखने को मिलेगा। बहुत रेयर है किसी एग्जाम में पूछा जाए। और इसके जो है प्रेसिडेंट कौन है? ये है Michael Maybank, right. Not much important. Master card का स्किप भी कर सकते हो, लेकिन नीति आयोग का आपको सब कुछ पता होना चाहिए। तो अभी तक हमने क्या क्या सीखा? हमने अभी तक ये ये सीखा कि सर यदि मैं बात करता हूं कनेक्टेड कॉमर्स के बारे में, तो कनेक्टेड जो कॉमर्स है ये बेसिकली क्या है? ये एक रोड मैप है फॉर the किसके लिए? डिजिटली इंक्लूसिव भारत के लिए। और इसको रिलीज किस किसने किया है? नीति आयोग और मास्टर कार्ड ने मिलकर इसको रिलीज किया है। और यदि मैं सर नीति आयोग की फुल फॉर्म की बात करता हूं तो ये क्या है? National institute for transforming India. और नीति आयोग को सर फॉर्म कब किया गया? इन द ईयर 2015। और इसका हेडक्वार्टर आपको कहां पे देखने को मिलेगा? हेडक्वार्टर सर आपको न्यू दिल्ली में देखने को मिलेगा।
यदि मैं बात करता हूं नीति आयोग के चेयरपर्सन की, प्राइम मिनिस्टर खुद होते हैं नरेंद्र मोदी, और जो है आपके क्या हैं, जो चीफ एग्जीक्यूटिव ऑफिसर है जिसको हम सीईओ भी कहते हैं, ये कौन है? ये बेसिकली आपको अमिताभ कांत देखने को मिलेंगे। और यदि मैं बात करता हूं वाइस चेयरपर्सन के बारे में, ये कौन देखने को मिलेंगे? राजीव कुमार आपको देखने को मिलेंगे, राइट। ये सारे के सारे पॉइंट मैं उम्मीद कर रहा हूं कहीं ना कहीं आपको पता होने चाहिए। ओके गाइस, तो अब आपको क्या बताना है? सबसे पहले आपको यह बताना है कि नीति आयोग की फुल फॉर्म क्या है, नीति आयोग की फुल फॉर्म क्या है। उसके बाद आपको यह बात बतानी है कि यदि मैं बात करता हूं कनेक्टेड कॉमर्स की, तो ये क्या है? Connected commerce basically it was recently in the news, ये क्या है? उसके बाद आपको नीति आयोग को बताना है कि इसको फॉर्म कब किया गया। इसके बाद आपको ये बताना है इसका हेडक्वार्टर कहां पे होगा। इसके बाद आपको ये बताना है इसके चेयरपर्सन कौन होंगे। इसके बाद आपको ये बताना है इसके वाइस चेयरपर्सन कौन होंगे। इसके बाद आपको ये बताना है इसके सीईओ कौन होंगे, राइट, इसके सीईओ कौन होंगे। यदि मैं नीति आयोग के बारे में बारे में बात करता हूं तो नीति आयोग की फुल फॉर्म क्या है? National institute for transforming India, yes. और जो है कनेक्टेड कॉमर्स क्या है? रोड मैप है, किसके लिए सर? डिजिटली इंक्लूसिव भारत के लिए। फॉर्म कब किया गया सर? 2015 में फॉर्म किया गया। हेडक्वार्टर सर कहां पे देखने को मिलेगा? न्यू दिल्ली के अंदर देखने को मिलेगा। चेयरपर्सन सर कौन होगा? प्राइम मिनिस्टर नरेंद्र मोदी होंगे, ठीक है। और यदि मैं बात करता हूं वाइस चेयरपर्सन की, सर कौन होंगे? राजीव कुमार होंगे। और यदि मैं सीईओ की बात करता हूं सर कौन होंगे? अमिताभ कांत होंगे। ये पॉइंट मतलब बहुत अच्छे से आपको पता होने चाहिए, एग्जाम में समटाइम पूछ लिए जाते हैं। I hope यहां तक आपको बहुत अच्छे समझ में आ गया होगा। यदि हम बात करते हैं किसकी, यदि हम बात करते हैं स्पोर्ट्स की, तो आज स्पोर्ट्स में हमारे पास कुछ अच्छी खबरें हैं। सबसे पहले इनको आप जानते होंगे जो क्रिकेट प्रेमी हैं, ये है बाबर आजम। और ये बेसिकली क्या बन गए हैं? ये प्लेयर ऑफ द मंथ बन गए हैं, ICC player of the month बन गए हैं। किसके लिए? अप्रैल मंथ के लिए। क्या आपके एग्जाम के लिए रेलिवेंट है? नहीं। एग्जाम के लिए रेलिवेंट क्या है? फर्स्ट प्लेयर कौन था? फर्स्ट क्रिकेट प्लेयर कौन था जिसको ICC player of the month मिला था? ICC player of the month ऐसा कौन सा फर्स्ट प्लेयर था? तो आपका आंसर क्या होगा? ऋषभ पंत। ऋषभ पंत। अब यहां से ऋषभ पंत से मुझे याद आएगा कि हमने पंत के बारे में एक पढ़ा हुआ था ना पहले, जिनका नाम क्या था? प्रफुल्ल चंद्रा पंत, राइट। और यदि मैं प्रफुल्ल चंद्रा पंत की बात करता हूं तो बेसिकली ये क्या है? ये सर जो है नए जो है क्या बन गए हैं आपके, नए जो है चेयरमैन बन गए हैं। ये जो क्या चेयरमैन बन गए सर, किसके बने हैं? ये बने हैं आपके नेशनल ह्यूमन राइट कमीशन के, नेशनल ह्यूमन राइट कमीशन के। और सर यदि मैं नेशनल ह्यूमन राइट कमीशन के बारे में बात करता हूं तो इसका हेडक्वार्टर कहां पे देखने को मिलेगा सर? न्यू दिल्ली के अंदर देखने को मिलेगा। और ये जो है फॉर्म कब किया गया? इन द ईयर 1993। डन। तो ये सारे के सारे पॉइंट आपको बहुत अच्छे से पता होने चाहिए।
तो बाबर आजम क्या बने हैं, ICC player of the month बने हैं अप्रैल मंथ के लिए, लेकिन हमारे एग्जाम के लिए इंपॉर्टेंट नहीं है। हमारे एग्जाम के लिए ऋषभ पंत इंपॉर्टेंट है। ऋषभ पंत जो है क्या बने हैं, ICC first ICC player of the month बने थे। और ऋषभ पंत से मुझे याद आएगा प्रफुल्ल चंद्र पंत के बारे में, जो कि क्या बन गए हैं, नए चेयरमैन बन गए हैं नेशनल ह्यूमन राइट कमीशन के। और नेशनल ह्यूमन राइट कमीशन के बारे में यदि मैं बात करता हूँ तो इसका बेसिकली हेडक्वार्टर आपको कहाँ पे देखने को मिलेगा, न्यू दिल्ली के अंदर देखने को मिलेगा। और जो है इसको फाउंड किया गया था इन द ईयर 1993। ऐसे इंटरलिंक करके या यदि हम करेंगे, करंट अफेयर को कवर करेंगे तो बहुत ही कॉम्प्रिहेंसिव वे में जो है चीजें कवर, कवर होंगी, राइट। और ये यहां तक हो गया। अब यदि मैं बात करता हूं जो एलेसा हेली है, बेसिकली ये क्या बन गई, ICC women player of the month बन गई है। ये भी एग्जाम के लिए not relevant, not much important, ठीक है। बट यहां से जो हम एक्स्ट्रा इंफॉर्मेशन निकाल सकते थे, इसलिए ये चीजें हमने कहीं ना कहीं इंक्लूड की है, अदरवाइज ये जो है करंट अफेयर का पार्ट बनता ही नहीं है, राइट। लेकिन आईसीसी के बारे में मेरे को जानने का मौका मिला है, तो सीईओ कौन होंगे आईसीसी के, हमने पहले भी इसको कवर किया हुआ है, तो कौन होंगे, मनु साहनी होंगे, जो कि इंडियन है। और यदि मैं बात करता हूं हेडक्वार्टर के बारे में, हेडक्वार्टर आपको कहां पे देखने को मिलेगा, दुबई के अंदर देखने को मिलेगा। और जो है आपके चेयरमैन कौन है आईसीसी के, इनका नाम क्या है, इनका नाम है ग्रेग बार्कले। ग्रेग बार्कले के बारे में आपको पता होना चाहिए। अब एक और जो दूसरी हमारे पास क्रिकेट से रिलेटेड न्यूज है, ये ये है कि जो है अरजान नागवासवाला, ये बेसिकली क्या बन गए हैं, अरजान नागवासवाला बेसिकली ये क्या बन गए, फर्स्ट पारसी जो है बन गए हैं जिनको इंडियन क्रिकेट में जिनकी सिलेक्शन हुई है। किस सिलेक्शन किसके लिए हुई है, इंडिया जो है वर्ल्ड टेस्ट चैंपियनशिप के फाइनल में है, और जो कि फाइनल कहां पे खेला जाएगा, फाइनल खेला जाएगा सर लंदन के अंदर। लंदन में कहां पे, लॉर्ड क्रिकेट ग्राउंड पे, अगेंस्ट किसके, अगेंस्ट न्यूजीलैंड के, राइट। तो इसके लिए जो है क्या किया गया है, इसके लिए जो है इंक्लूड कर लिया गया है अरजान नागवासवाला को। ये इसको, इनको जो है इसलिए इनका मेन सिलेक्शन हुआ है बिकॉज ऑफ जो इंडियन जो बैट्समैन हैं they are not very comfortable against the left armer seam bowlers, that's why कहीं ना कहीं इससे वहां पे हेल्प मिल जाएगी, राइट। तो आई होप ये सारी की सारी पॉइंट जो है आपको अच्छे से पता चल गए होंगे। बढ़े आगे की तरफ। अब हमें क्या देखने को मिलेगा, अब हमें जो है ये देखने को मिलेगा आईसीसी के जो है, पहले आपको ये बताना है चेयरमैन का नाम क्या है, उसके बाद सीईओ कौन होंगे, सीईओ कौन होंगे और हेडक्वार्टर कहां पे देखने को मिलेगा। बस first ICC player of the month कौन होंगे, बस ये चार question more than enough for your examination. Reports and indices की यदि मैं बात करता हूं तो पहले आपको यह बताना है global energy transition index, right. यदि मैं ग्लोबल एनर्जी ट्रांजिशन इंडेक्स की बात करता हूं तो इसको जो है आपको पहला क्वेश्चन ये बताना है, इसमें जो है इंडिया का रैंक क्या है, इसमें इंडिया का रैंक क्या है, चाइना का रैंक क्या है, राइट। और इसको जो है बेसिकली यदि मैं बात करता हूं, इसको पब्लिश कौन सी जो है इसको पब्लिश कौन करता है, इसको जो है पब्लिश कौन करता है, ये आपको पता होना चाहिए। यदि मैं बात करता हूं ग्लोबल एनर्जी ट्रांजिशन इंडेक्स के बारे में तो आपको क्या देखने को मिलेगा, जो इंडिया का रैंक होगा ये कितना होगा, ये होगा आपका 87। इंडिया का रैंक क्या होगा, 87। और 68 रैंक किसका है, चाइना का है। पब्लिश कौन करता है sir, World Economic Forum, World Economic Forum. और ये वर्ल्ड इकोनॉमिक फोरम को जो है फाउंड किया जाता है इन द ईयर 1971। ये सारे के सारे पॉइंट आपको क्या, क्या करने हैं, आपको ये अच्छे से याद होने चाहिए, राइट। अब बढ़ते हैं, आज जो है हमारे पास क्या देखने को मिलेगा, आज हमें देखने को मिलेगा global prime residential index. Index कौन सा है, ग्लोबल प्राइम रेजिडेंशियल इंडेक्स। पहले जो है आपके पॉइंट दिमाग में ये आना चाहिए कि सर इसको जो है बेसिकली पब्लिश कौन करता है, इसको जो पब्लिश किया जाता है नाइट फ्रैंक के द्वारा। और ये नाइट फ्रैंक क्या है, बेसिकली एक ऑर्गेनाइजेशन है जिसका हेडक्वार्टर आपको कहां पे देखने को मिलेगा, लंदन यूके के अंदर देखने को मिलेगा, जिसको फाउंड किया गया था इन द ईयर 1896। और जो है इसके जो फाउंडर कौन थे, not important for your examination, ना ही याद रखना है, ये भी याद नहीं रखना, कुछ याद नहीं रखना, बस ये पता होना चाहिए ग्लोबल प्राइम रेजिडेंशियल इंडेक्स में इंडिया का रैंक क्या है। इंडिया के यदि मैं सिटीज की बात करता हूं तो जो है ये सिटीज कहां पे आएंगी, इंडिया जो है 32 पे न्यू दिल्ली देखने को मिलेगी, 36 पे मुंबई देखने को मिलेगी और 40 पे बेंगलोर देखने को मिलेगी, राइट। यदि हम बात करते हैं ये बेसिकली जो है यहाँ पे यदि हम बात करते हैं इस इंडेक्स के बारे में तो ये बेसिकली क्या करता है, ये एग्जामाइन करता है क्या, ये ट्रैक करता है movement in the prime residential price in the local currency across the 45 plus cities world wide. मतलब कि क्या जो करेंसी है, करेंसी की क्या मूवमेंट हो रही है अक्रॉस द कंट्रीज, इसके हिसाब से क्या करती है ये जो है जो सिटीज होती हैं इसको क्या करती है, डिवाइड करती हैं। और यदि हम बात करते हैं इंडिया की सिटीज के बारे में, 32 पे आपको क्या देखने को मिलेगी, 32 पे दिल्ली देखने को मिलेगी, 36 पे जो है बेंगलोर देखने, मुंबई देखने को मिलेगी और 40 पे बेंगलोर देखने को मिलेगी। Not much important for your examination, बस थोड़ा बहुत आपको कहीं ना कहीं याद रखना कि ऐसी कुछ चीजें चल रही हैं, डायरेक्ट यहाँ से क्वेश्चन नहीं बनेगा, लेकिन पूछ भी लिया जाएगा न्यू दिल्ली के बारे में कौन सा रैंक है, या फिर जो है आपको क्या देखने को मिलेगा मुंबई का कौन सा रैंक है, या फिर बेंगलोर का कौन सा रैंक है, बस आपको यही याद रखना है। यदि मैं बात करता हूँ गवर्नमेंट स्कीम की, कोई भी हमारे पास न्यूज़ नहीं है। डिफेंस की जो है हमारे पास कोई न्यूज़ नहीं है, लेकिन कल हमने एक बहुत इंपॉर्टेंट जो है चीज़ ऑब्जर्व की थी कि सिक्सटी फर्स्ट रेजिंग डे मनाया था कौन सी ऑर्गेनाइजेशन ने, on the seventh of May. Okay, इसके बाद आपको ये बताना है ये जो ऑर्गेनाइजेशन है कौन सी मिनिस्ट्री के अंडर आती है, इसके जो है डायरेक्टर जनरल कौन होंगे, इसके जो है डायरेक्टर जनरल कौन होंगे। उसके बाद आपको ये बताना है इसका हेडक्वार्टर आपको कहां पे देखने को मिलेगा, राइट। तो यदि मैं बात करता हूं तो जो ऑर्गेनाइजेशन है ये है बॉर्डर रोड ऑर्गेनाइजेशन। और बॉर्डर रोड ऑर्गेनाइजेशन की यदि मैं बात करता हूं, इसको फाउंड किया गया था in the year seventh seventh May 1960। और ये क्या था, इसका सिक्सटी फर्स्ट रेजिंग डे था। डायरेक्टर जनरल कौन है, राजीव चौधरी। राजीव चौधरी आपको क्या देखने को मिलेंगे, डायरेक्टर जनरल देखने को मिलेंगे। और हेडक्वार्टर कहां पे देखने को मिलेगा, हेडक्वार्टर आपको देखने को मिलेगा न्यू दिल्ली में।
न्यू दिल्ली में। और यदि मैं बात करता हूं बॉर्डर रोड ऑर्गेनाइजेशन की, तो ये कौन सी मिनिस्ट्री के अंदर आती है? डिफेंस मिनिस्ट्री के अंदर आती है। और इसका प्राइम काम क्या होता है कि जो हिली एरियाज होता है वहाँ पे बॉर्डर रोड की, सॉरी, जो हिली एरियाज है वहाँ पे आपको क्या करना है, रोड को कंस्ट्रक्ट करना है, और जो बॉर्डर वाले एरिया है वहाँ पे भी आपको क्या करना है, रोड की कंस्ट्रक्शन करनी है, राइट। ओके, तो आज हमारे पास जो है बाकी क्या देखने को मिलेगा, इन्वायरमेंट का कोई भी current affairs नहीं है, सबमिट कोई नहीं है, साइंस एंड टेक में एक है। बस आपको ये पता होना चाहिए कि D O G E one mission किसके लिए है और किसने लॉन्च किया है। यदि मैं इसको D O G E one mission की बात करता हूं तो ये मून के लिए जो है, मून का मिशन है, पहला पॉइंट क्वेश्चन ये बनेगा। दूसरा, इसको किसने लॉन्च किया है, स्पेस एक्स का मिशन है। बस मोर देन इनफ है फॉर एग्जामिनेशन, ज़्यादा पीएचडी करने की जरूरत है ही नहीं, बस थोड़ा बहुत पढ़ो और आगे बढ़ो। तो यहाँ पे आपको क्या देखने को मिलेगा, डॉज वन मिशन जो है किसके लिए है, मून के लिए मिशन है। और जो है ये बेसिकली क्या देखने को मिलेगा आपको, यहाँ पे आपको ये देखने को मिलेगा, इसको लॉन्च किया गया था स्पेस एक्स के द्वारा। और स्पेस एक्स के जो फाउंडर है इनको कौन नहीं जानता, इलॉन मस्क। और जो है इन्होंने फाउंड किया था 2002 में। और यही आपको इसके सीईओ भी देखने को मिलेंगे। हेडक्वार्टर कहाँ पे है, कैलिफोर्निया के अंदर है, राइट। तो अब गाइस आपको बताना है D O G E mission किसका है और किसके लिए लॉन्च किया गया है। ईजिली आप बता दोगे, अब तो इतनी कोई दिक्कत होनी नहीं चाहिए। ओके गाइस, तो इसी के साथ जो है इस वीडियो की जो है ख़त्म यहीं पे करता हूं, लेकिन आपको थोड़ी बहुत इंस्ट्रक्शन सुन के जाना है। कल मैंने सारी की सारी PDF जो है अपलोड कर दी है चंडीगढ़ करियर के टेलीग्राम ग्रुप के ऊपर, राइट। और यदि मुझे आ, मुझसे आप पर्सनली कनेक्ट होना चाहते हो टेलीग्राम के ऊपर, तो you can visit my channel, जो कि क्या है टी डॉट मी। जब आप ऐसे करोगे एच टी टी पी एस, ठीक है, तो यहाँ पे T dot me dot N A R E N D V I P, जैसे आप ये भी सर्च मारोगे तो मैं आ जाऊंगा वहां पे, और आप क्या कर सकते हो जो है मेरे साथ पर्सनली कनेक्ट हो सकते हो, राइट। और आपको ऐसी PDF जो है यहाँ पे मिल जाएगी, right. And I hope guys कहीं ना कहीं आपको ये सेशन अच्छा लगा होगा। और यदि ये सेशन अच्छा लगा है तो आपको जैसे पता है कि आपके पास अब तीन ऑप्शंस हैं कि यदि आपको अप्रिशिएट करना चाहते हो तो आप क्या कर सकते हो, लाइक कर सकते हो, अप्रिशिएट करना चाहते हो तो लाइक कर सकते हो, यदि आपको बेकार लगा है तो डिसलाइक कर सकते हो, रीजन साथ में दे देना। उसके बाद जो है कोई भी आपको स्कोप ऑफ इंप्रूवमेंट लगता है आप कमेंट बॉक्स में बता सकते हो इजीली, ताकि जो है मैं उसके ऊपर इंप्रूव कर पाऊँ। और यदि मैं साउंड क्वालिटी की बात करता हूँ तो कहीं ना कहीं साउंड क्वालिटी जो है मुझे इतने अच्छे अच्छे फीडबैक दिए मेरे स्टूडेंट्स ने, तभी मैं इतना इंप्रूव कर पाया, अदरवाइज शायद मेरे को ये साउंड सही लगती। और यदि मैं बात करता हूं कि यदि आप डेली चाहते हैं कि आपको नोटिफिकेशन मिल जाए इस वीडियो का, तो आपको करना कुछ नहीं है, बस दो सेकंड लगेंगे आपके सब्सक्राइब करने में चैनल को। तो चैनल को सब्सक्राइब करना है, साथ में क्या करना है, साथ में जो है बेल आइकॉन होगा उसको हिट कर देना है, ताकि आपको जो है नोटिफिकेशन मिल जाए। Okay, this is all for today, thank you so much.